सो हेलो डियर स्टुडेंट्स कैसे हैं आप सभी आई होप आप लोग बहुत ही अच्छी होंगे तो आज हम लोग डी त्रिपल एस्बी एनम जिसमें की हम लोग 180 कोश्चन तक कर चुके हैं उसकी बाद आज हम लोग सॉल्व करेंगे जिसमें की 20 कोश्चन बचा है और जो 100 को सबका बच्छा हुआ है तो आज हम 20 कोश्चन को देखेंगे कि कैसे क्या उनमें कौन सा एंस्वा रहेगा इससे आपको आइडिया मिल जाएगा कि डी त्रिपल एस्बी का एक्जाम किस तरीके से होता है तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं अगर आपने हमारे चैन अधि-अधि क्या होती है अच्छा कनफिड़ा आपको पता है कि किया होता है कनफिड़ा जो होता है इसको हम ऑम कहते हैं इंग्लिश में मम्सकी जो वद्भवन अधि वह धी होती है MMR का टीखा जो कि बच्चों में लगता है MMR का तीनो वैक्सीन का कमबाइन टीखा दिया जाता है कमबाइन इंजेक्शन दिया जाता है जिसमें MMR, मेजल, मम्स, रुबहरा तीनों इंक्लूड रहते हैं निम्ड में से कौन अक्रांत करने की बाद आजीवन प्रतिरच्छा देता है। इसका कहने का मतलब यह है कि अगर यह विमारी एक बार किसी को भी हो जाती है, ज्यादा तर तो बच्चों में ही देखी जाती है विमारी, तो कौन से ऐसी बीमारी है, इसमें से जुदिया गया ह इसमें से कौन सेसी बीमारी है जो एक बार हो जाती है तो हमेशा जीवन भर के लिए क्या करती है कि प्रतिरच्छा दे देती है तो इसके लिए राइट ऑप्शन इसको killed करने के लिए हमें कितने चीजों की जरूरत होगी तो जब next बार होता है तो वो नहीं होता है नेस्ट कॉस्टन कॉन सा है कि छोटी माता की संबंधित अवदी है तो जो छोटी माता का इसका मतलब यह है कि इसका incubation period कितना होता है जो चोटी माता होती है, उनका incubation period कितना होता है, तो इसमें जो right option B हो जाएगा दरवरा के बाद 4-5 दिन, दरवरा मतलब होता है रैसे, जो रैसे रेड रेड कलर के होते हैं, जब वो हो जाता है, तो उसके 4-5 दिन तक ही ये रहती है चोटी माता, नुकीले उपकरडों को इस किरड की माध्यम से और लाजाल की माध्यम से और गरम हवातीनों के माध्यम से हम विशंक्रमित कर सकती हैं, लेकिन इसका जो एक important point है, ये भी कभी-कभी पोच लेता है, कि कभी-कभी boiling करके जो उबाला जाता है, उबाला नहीं जाता है इसको, अगर विशंक्रमित करना है तो उबाल कर आप नहीं कर सकते हैं क्योंकि उबालने से जो सार्प चीजी होती है उनका जो नुखीला पन होता है वो खतम हो जाता है तो कौन सा बलसाली रोगाडू नाशी है इसका कहने का मतलब ओने करना है तो कौन सास्थी बलसाली सबसेज्जादा स्ट्राग है कि अगर कुछ भी करते हैं तो कि जाने विलोगाडू कि हैं तो वो होता है इसमें सबसे ज़्जादा है तो इसमें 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 इंफेक्शन हुए रहें जितने भी बैक्टीरिया वारास इधर उदर ओड़ रहें वो सब क्या हो घुल्ड हो जाएं केरेटो मिलेसिया इस से संबंदित है तो केरेटो मिलेसिया जो होता है वो विटामिन A की कमी की वज़ा से होता है ये एक आखों से संबंदित बीमारी होती है केरेटो मिलेसिया और ये किस बीमारी में देखा जाता है कि प्रयोजी समागरी के लिए विसंक्रमण का बहतर तरीका क्या होता है अच्छा प्रयोजी समागरी मतलब आप लोग नहीं समझ रहे होंगे तो इसका मतलब है कि डिस्पोजल देख रहे हैं कितनी इस तरीके से हिंदी लिखके देते हैं एक्जाम वाले कि आधे विच्छे तो बता ही न पाएं कि यह क्या होता है अगर आप लोग पढ़े भी होंगे डिस्पोजल आपने पढ़ा होगा बट प्रयोजी समागरी आपने नहीं पढ़ा होगा तो चिंता की बात नहीं है अगर आप पेपर सॉल्प करें तो आपको इंगलिस और हिंदी दोनों में जाता है वह गामा विकरण होता है इसका राइट ऑप्सन सी हो जाएगा नेस्ट एक कोश्चन है कि अनुलंब प्रशारण इनकी द्वारा होता है अनुलंब प्रशारण मतलब पता है आपको वर्टिकल वर्टिकल प्रशारण किसके द्वारा होता है तो देखो जो वर्टि मच्छ्चर से तो वगएव वगएवान तो यह होता है यह जो होता है वर्टिकल प्रशारण जिसको हम ब्लेसंटा के तुक्वेट्वी प्रशारण देखते हैं rain 83 हो गया कि किसे फैलने से रोखना अत्यांत मुस्किल है तो इसका राइड प्लेटी होगा आप लोग बताईए थोड़ा तो इसका जो रायट आपसर हो जाएगा वो क्या होगा आप लोग देखिये रोग वहाँ खोगा या फिर आदमी से आदमे मतलब इनसान से इनसान में होगा रवाय वाहित होगा जलवाहित होगा देखो एक चीज बताती हूँ तो कर नहीं सकते हैं कि हाँ यहां की वाह यहां तक ही जाए और यहां की जो हवा है यहां तक जाए ऐसा हो नहीं सकता वाय चलती रहेगी जहां तक मन करेगा उसका वहां तक ऐसे जाता रहेगा तो वाय को नहीं रोक सकते हैं ठीक है और जल वाहित है तो जल निकासी भी आप कर सकते हैं कि अगर जल से कोई बीमारी फैल रही है तो वहाँ बात बना देंगे डैम बना देंगे जिसकी वजह से जहां तक कोई बीमारी है जल जनित तो वहाँ की बात से अगर डैम बना दिया जाएगा बात बना दिया जाएगा त उसके बाद उसकी निखासी को रोग दिया जाएगा तो उसकी बाद की इरिया में नहीं होगा और आदमी से आदमी अकर किसी इंसान को कोई बिमारी हुआ है तो उसको क्या करेंगे आइसोलेट में रख देंगे आइसोलेट में रख देंगे जिसकी वज़े से क्या होगा कि व कि जीव की प्रभेस करने की बाद अत्यदिक संक्रमण उत्पन करने की अवधि को क्या गहते हैं अगर कोई भी जीव जैसे बैक्टीरिया है अगर ब्यक्ति के अंदर इंटर कर गया है ब्यक्ति की बाडी के अंदर इंटर कर गया है और अत्यदिक संक्रमण उत्पन करने जब को हम कहते हैं इसको कहते हैं कि सीरियल इंकुति प्राइल बता रहे हैं और कुछ कर्uresन रोग की प्रभंधन के लिए सुहस्ता साहया कॉनसी दवाई उप्योग करते हैं अगर किसी को तीब प्रोशन रोग हो गया है तो उसके लिए स्वास्त सहायक जो होती है वो कौन सी बीमानियों का कौन सी जो दवा होती है मेडिसिन होती है उसमें कौन सी दवा का यूज करती है तो इसका राइट आपसन ए हो जाएगा को लोटरी मैक से जोल का घैक हां केसी को छाय रोग हुआ है तो इसमें क्या किया जाता है इसका मतलब है कि घूमां के ने के को स्टल्टे है तो इसका काएीड एपसन सी हो जाएगा और इसमें क्या होगा कि मलेरिया किस मच्छर से आदमियों में फैलता है तो मसरी जो में काटते है कभी पुरूज वाले मजज़ होते हैं वह नहीं काटते हैं इसे बेखकर नहीं फिलीटी दो क्या करती है खुन पीने का काम करती है ठीक है नेस्ट कोश्चन क्या है कि जल वाहिद बीमारी को पहचाने तो जल जलित बीमारी कौन सी है अच्छा देखो जो ड्वेंगो रोग होता है ड्वेंगो किसकी वज़े से होता है मच्छर की वज़े से मलेरिया भी मच्छर की नदी को निकालना और उसको बाधना निकाल के उसको बाधना क्या कहते हैं तो डिम वाहिनी का मतलब होता है कि फैलोपियन ट्यूब क्या होता है फैलोपियन ट्यूब जिसको हम कहते हैं और यह किसमें पाया जाता है फैलोपियन ट्यूब जो होता है वो फिमेल में पाया जात वह किस Extreme में होता है कि quirb को परिवार नियोजन का यह मैं भान सकते हैं और शब्र हुदी ह करते हैं अगर में खरते हैं उपर सब्सक्राइभ और निटाग्य, परफर महिलाएं होती है उनमें ट्यूबक्टॉमिल कहलाते हैं तो एक अस्थाई भी होती है अच्छा रज श्राव चक्र के किन दीनों के बीच आयोडी लगवाना चाहिए तो जो रज श्राव होता है मतलब रज श्राव मतलब होता है मैंसुरेशन साइकल का जब स्टार्ट होता है जब चलता रहता है इसको पीरिट की नाम से जानते हैं तो किन दिनों के लिए लगाना बेल लगाना बेतर होता है तो अगर आयोडी लगवाए जाता है जिसको intrauterine device कहते हैं यह एक family planning का एक method होता है जिसकी तो पांच साल या साथ साल इस तरीके से क्या होता है कि यह रहता है कि पांच साल के लिए आपको protect करेगा या साथ साल के लिए जिस तरीके से आप लगवाते हैं कोई-कोई जो IUD होता है वो दस साल के लिए भी protection देता है तो कि चीज़े होती है और यह तीन से साथ दिन के बीच में लगवाया जाता है क्योंकि उसमें क्या होता है कि वेजाइना का जो मू होता है वो बिल्कुल open रहता है और उसके बाद अगर आप लगवाते हैं तो वेजाइना का जो माउथ होता है वो close हो जाता है तो इस तरीके से इसलिए क्या होता है कि तीन से साथ दिन के बीच में लगवाया जाता है अच्छा नेस्ट कोश्चन क्या है नेस्ट कोश्चन है परिवार नियोजन में समानता उप्योग आने वाली धातु कौन से है तो इसमें क्या होता है कि ताबा का सबसे ज्यादा यूज होता है जैसे चो कॉपर्टी इसको आयोडी को हम कॉपर्टी की नाम से भी जानते है इसमें कॉपर्टी में क्या होता है कि इसमें भी ताबा का ही यूज हुआ रहता तो जितने भी डिवाइस होते हैं अगर लगबग ये ताबी का यूज ही होता है मालाडी इसका एक उदारण है तो मालाडी किसका एक उदारण है तो मालाडी जो होता है वो एक प्रकार की गोली होती है जिसको हम पिल्स के नाम से जानते हैं तो ये होता है कि गोली के माध्यम से हम लियते हैं मालाडी भी एक क्या होता है family planning का एक तरीका होता है जिसमें की अस्थाई विधी होती है तो ये हो गया ठीक है next question है कि बहुत देसी सहायक समान निता इतनी जनसंख्या की सेवा करती है तो बहुत देसी जो सहायक होती है वो 5000 की population पर कारे करती है और एक एनम जो होती है वो सब सेंटर पर 3000 से 5000 की जनसंख्या पर काम करती है जिसमें की 3000 जो होता है वो हेली एरिया पर होता है जिसको हम कहते हैं की mountain area इस तरीके से जो एरिया होते हैं वहाँ पर 3000 की जनसंख्या होती है और 5000 की जनसंख्या होती है जब वो ऐसे मैदानी छेतर की होती है टीकाओं के संग्रहण और परिवान को क्या कहते हैं जो टीका का संग्रहण क्या जाता है मतलब वैक्सीन वैक्सीन को जो संग्रहण किया जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं और उसको लेकर जाना एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक मतल इसना है कि वाक्षीन को छाकर आता है आप लोग देखते होंगे कि एनम जो होती है वह एक इस तरहेकर का डिपा अर ओस्तो ही एक जया आद रहता है इधर चार्स पैक बना रहता है और उसके बीज में वैक्सीन रखी होती है तो वह भी वैक्सीन खराब ना हो इसके लिए ऐसा किया जाता है इसके लिए ऐसे वैक्सीन को रखा जाता है यही एक cold chain का method है तो यह सब होता है कि cold chain में इस सब चीज़े आती है अच्छा अगर आपको इस सब की PDF चाहिए तो आप लोग हमारे telegram app से जूड सकते है और telegram को जो लिंक है वह आपको कहां पर मिलेगा वह आपको description में भी मिल जाएगा और comment box में भी मिल जाएगा तो वहां से आप telegram group से join होकर क्या करेंगे आपको अगर PDF की need होगी तो आपको मिल सकती है और अगर आपको first year या second year की PDF चाहिए जो की model paper की PDF चाहिए तो आप ल की doubt हो तो आप लोग comment box में बताएगा और आपसे एक question है कि जो polio होता है वो किसकी वज़ा से होता है वाइरस बैक्टीरिया या फिर जिवा प्रोटोजोवा या कवा किस की वज़ा से polio रोग होता है और polio की जो vaccine होती है वो live होती है या फिर killed होती है यह आपको comment box में बता मुझे काफी कुछी होगी कि आप लोगी त्यारी अच्छी चल रही है चले मिलते हैं नई वीडियो के साथ अब तक के लिए धन्यवाद